इंडियन टीवी नियूज देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेटफर्क नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन टीवी नियूज आईए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबर पर पंडित गोपाल भारगव द्वारा गड़ा कोटा के आसपास बड़ी सौगात दी गई पंडित गोपाल भारगव ने अपने उदोधन में कहा कि गाउ में शेतर के विकास के लिए सड़क का होना बहुत अती आवश्यक होता है रेली विदानसभा में लगबक सभी गाउ में पक्की सड़कों का निर्मान हो चुका है गड़ा कोटा के पास बिलई गाउ में भूमी पुजर का कारक्रव बिलई में रमना मार की लंबाई एक पॉइंट सतर किलोमेटर लागद 117.22 लाग रुपए तदाखानपुरा से टपरिया मार की लंबाई 80 किलोमेटर लागद 62 लाग रुपए आजगड़ा कोटा के साश की असी है राइस बाबुला स्कूल में हिनोता से गड़ा कोड़ा मार्क में गदेरी नदी पर उच्छ स्थरिय पुल का निर्मान का भूमे पूजन समारो का कारिकरम का आयोजन किया गया जिसकी लंबाई 75 है जिसकी कीमत 430.02 लाख वुपे है जो आजाद वौट के लिए दी बहुत ब माननी मंद्री मोदा द्वारा बहुती कम समय में सुईक्यत कराकर प्रारम कराया गया है पुल की लंबाई 75 मीटर है 15 मीटर के 5 स्पान है जोनों तरफ सीसी रोड का दिर्वान किया जावेगा आवशक्ता पुल्की नौता से गड़ा कोटा के बीच में गदेरी नदी बैती है नदी के एक तरफ गड़ा कोटा का अजा पाड़ है एवं दूसरी तरफ नौता ग्राम है जहां से सागर जवलपूर रोड के दूरी मात्र 500 मेटर है चुकि गड़ा कोटा समस्ति स्टाब ने भी भाईया का जीके जयन साब ठेकिदार साब भी स्वागत कर रहे हैं पूर्फ सरपंज यहीं संजला से गड़ा दुवां से बरिष्ट नेदा उत्करश्ट वक्ता स्रीजाजी कटारे की आज के कारीक्रम के मुकाथितगर हम सब पर अपना इसने हे भाव ना बदले जनिते सभाव बदली न कभी जिनकी शैली को काज़र की कोठी में रहते हुए कोई करना सका चादर मेली इसी तरह देश दुनिया की हर खबर को जानने के लिए देखते रहे इंडियन टीवी नियूज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस रीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए धन्यवाद फिर मेलते हैं अगली खबर के साथ